नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल के ऊपर। देखिए दोस्तों, बिना वक्त गवाए 11 नवंबर 2018 से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स बने हैं उसके बारे में बात करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले बात करते हैं महत्वपूर्ण दिवस के बारे में। तो देखिए, शांति और विकास हेतु विश्व विज्ञान दिवस आज मनाया जा रहा है, यानी कि 10 नवंबर को मनाया गया है। शांति और विकास हेतु विश्व विज्ञान दिवस है वो हर वर्ष 10 नवंबर को मनाया जाता है। यह दिवस समाज में विज्ञान की महत्वपूर्ण भूमिका और उभरते वैज्ञानिक मुद्दों पर वाद विवाद में जनता को शामिल करने की आवश्यकता पर विशेष ध्यान देने के लिए मनाया जाता है। यह हमारे दैनिक जीवन में विज्ञान के महत्व और प्रासंगिकता पर भी बल देता है। मानवाधिकारों की सर्वव्यापी घोषणा और विज्ञान एवं वैज्ञानिक जो शोधकर्ताओं की सिफारिश की सत्तरवीं वर्षगांठ के उपलक्ष्य में वर्ष 2018 का जो इसकी थीम रही थी, इसका विषय रहा है वो ये है कि विज्ञान एक मानव अधिकार, यानी कि साइंस ए ह्यूमन राइट, इसका क्या है, थीम रही है। देखिए, कुछ स्टूडेंट्स के ये कन्फ्यूजन रहता है कि सर ये जो मतलब करंट अफेयर्स लाते हैं ये कहाँ से लाते हैं। तो देखिए, आज मैंने इंक्लूड किया है, ये यूएन से ये सोर्स है वो मिला है। तो इसका स्रोत कहाँ है, यूएन से ये करंट अफेयर्स है वो मिला है। देखिए नेक्स्ट खबर है, एक आधिकारिक संदेश के अनुसार पूर्व आईएएस अधिकारी अशोक कुमार गुप्ता को भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। उनकी नियुक्ति 25 अक्टूबर 2022 तक प्रभावी रहेगी। वह तारीख जब तक वह पैंसठ वर्ष की आयु प्राप्त करेंगे या अगले आदेश तक जो भी पहले गठित होता है। गुप्ता कार्यवाहक अध्यक्ष सुधीर मित्तल की जगह लेंगे। ये जो खबर आई है वो द इकोनॉमिक्स टाइम से निकलकर आई है, जिसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर एक आधिकारिक संदेश के अनुसार जो अशोक कुमार गुप्ता हैं उसको भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट देखिए, भारत में डिजिटल भुगतान लेन देन की संख्या अगस्त 2018 में दो सौ चौवालीस पॉइंट आठ एक करोड़ रुपए पहुंच गई है। दो पिछले दो वर्षों में डिजिटल भुगतान माध्यमों के बड़े पैमाने पर उपयोग के चलते अक्टूबर 2016 में तीन गुना अधिक है। इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने नई दिल्ली में जारी एक बयान में कहा है कि भुगतान की नई विधियों भीम यूपीआई, एईपीएस और एनईटीसी ने व्यक्ति के प्रति पी टू पी के साथ में व्यक्ति से व्यापारी यानी पी टू एम भुगतान में वृद्धि करके डिजिटल भुगतान पारिस्थितिकी तंत्र को बदल दिया है। बयान में कहा गया है कि अगस्त 2018 में डिजिटल भुगतान लेन देन की संख्या अक्टूबर 2016 के उन्यासी पॉइंट सिक्स सेवन करोड़ रुपए की तुलना में 207% बढ़कर दो सौ चौवालीस पॉइंट आठ एक करोड़ रुपए हो गई है। अक्टूबर 2016 में इस तरह के लेन देन का कुल मूल्य 108.7 लाख करोड़ रुपए था, जो अगस्त 2018 में 88% बढ़कर दो सौ चार पॉइंट आठ छह लाख करोड़ रुपए हो गया है। बयान में यह कहा गया है कि मौजूदा भुगतान माध्यम जैसे डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, तत्काल भुगतान सेवा और प्रीपेड इंस्ट्रूमेंट में भी काफ़ी वृद्धि दर्ज की गई है। डीडी समाचार के अनुसार ये स्रोत है वो प्रकाशित की गई है इस खबर। नेक्स्ट देखिए, भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा मार्च तक डिजिटल भुगतान के लिए एक लोकपाल स्थापित करने की संभावना है, ताकि बैंकिंग लोकपाल द्वारा वर्तमान में संचालित शिकायतों की बढ़ती संख्या के भार को कम किया जा सके। देश भर में डिजिटल भुगतानों की शीघ्रता से अपनाने के बाद में आरबीआई ने वर्ष 2017-18 की अपनी वार्षिक रिपोर्ट में कहा था कि वह उपभोक्ताओं की डिजिटल लेन देन से संबंधित शिकायतों के संचालन के लिए एक अलग से लोकपाल स्थापित करने के लिए इसके विचार कर रहा है। केंद्रीय बैंक वर्तमान में देश भर में डिजिटल भुगतान के लोकपाल के कार्यालयों में स्थापित करने की योजना बनाने की प्रक्रिया में है।
भारतीय रिजर्व बैंक ने सरकार के परामर्श से अवसंरचना निर्माण के लिए विदेशी ऋण को नियंत्रित करने वाले मानदंडों में उदारता व्यक्त की है। एक अधिसूचना में कहा गया है कि वांछनीय उधारकर्ताओं द्वारा अवसंरचना स्थान में ईसीबी यानी बाहरी वाणिज्यिक ऋण के लिए प्रस्तुत की गई न्यूनतम औसत परिपक्वता आवश्यकता को पिछले पाँच वर्षों से कम करके तीन वर्ष कर दिया गया है। इसके अतिरिक्त केंद्रीय बैंक ने घोषणा की है कि अनिवार्य हेजिंग यानी वित्तीय हानि से बचाव हेतु वायदा के लिए औसत परिपक्वता आवश्यकता को पिछले दस वर्षों से कम करके पाँच वर्ष कर दिया गया है। नेक्स्ट देखिए, सरकार ने कहा है कि वह रिजर्व बैंक के 3.6 लाख करोड़ रुपए की पूंजी की मांग नहीं कर रही है, बल्कि यह केवल केंद्रीय बैंक की उपयुक्त आर्थिक पूंजी तंत्र को ठीक करने के लिए चर्चा में है। सरकार की राजकोषीय स्थिति पूर्णतया व्यवस्थित है। आर्थिक मामलों के सचिव सुभाष चंद्र गर्ग ने यह ट्वीट किया है कि आरबीआई के 3.6 या 1 लाख करोड़ रुपए का हस्तांतरण करने का कोई भी प्रस्ताव नहीं है। उन्होंने कहा कि चर्चा के तहत एकमात्र प्रस्ताव आरबीआई के उपयुक्त आर्थिक पूंजी तंत्र को ठीक करने का है। सरकार के वित्तीय गणित के प्रति विश्वास व्यक्त करते हुए उन्होंने कहा है कि वह इकतीस मार्च 2019 को समाप्त होने वाले चालू वित्त वर्ष के लिए 3.3 प्रतिशत के राजकोषीय घाटे के लक्ष्य पर स्थिर रहेगा। इसके अलावा उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू फ्रांस की तीन दिवसीय यात्रा के ऊपर गए हैं। जैसा कि मैंने आपको कल 9 नवंबर से रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स बताया था उसके बारे में भी अपन ने इसके बारे में चर्चा की थी। उन्होंने विलर्स ग्यूसलेन में भारतीय युद्ध स्मारक का उद्घाटन किया है। इससे पहले उपराष्ट्रपति ने पेरिस में भारतीय समुदाय के स्वागत समारोह में भी भाग लिया था। पेरिस में आर्क डी ट्रायम्फ स्मारक पर आयोजित मुख्य समारोह की अध्यक्षता फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन ने की है। उपराष्ट्रपति ने यूनेस्को के महानिदेशक आंड्रे अजोले से भी मुलाकात की है। श्रीलंका के राष्ट्रपति मैत्रीपाल सिरिसेना ने शुक्रवार को संसद को भंग कर दिया है, जिससे देश में मध्यावधि आम चुनाव का रास्ता साफ हो गया है। श्रीलंका रनिल विक्रमसिंघे को प्रधानमंत्री के पद से आश्चर्यजनक बर्खास्त की और उनकी जगह पर महिंद्रा राजपक्षे की नियुक्ति के बाद में अभूतपूर्व राजनीतिक संकट से जूझ रहा है। सिरिसेना ने श्रीलंका की संसद को तब बंद कर दिया तब राष्ट्रपति के करीबी सहयोगी ने कहा कि उन्होंने फैसला किया है कि श्रीलंका में मौजूदा राजनीतिक और संवैधानिक संकटों को खत्म करने के लिए कोई आकस्मिक चुनाव या राष्ट्रीय जनमत संग्रह नहीं होगा। राष्ट्रीय टेलीविजन ने बताया कि सिरिसेना ने अगस्त 2020 की कार्यकाल अवधि की समाप्ति से पहले ही 225 संसदीय संसद को भंग करते हुए एक आधिकारिक जो अधिसूचना है उसके ऊपर हस्ताक्षर किए हैं। सिरिसेना द्वारा प्रधानमंत्री रानिल विक्रमसिंघे को बर्खास्त कर उन्हें उनके पूर्व प्रतिद्वंदी महिंद्रा राजपक्षे से प्रतिस्थापित करने के बाद में द्वीपीय राष्ट्र में राजनीतिक संकट उत्पन्न हो गया है। इसके अलावा देखिए, सिंगापुर भारत समुद्री द्विपक्षीय अभ्यास के लिए संक्षिप्त नाम जो S I M B E X अट्ठारह का पच्चीसवां संस्करण है, 10 से 21 नवंबर 2018 तक अंडमान सागर और बंगाल की खाड़ी में आयोजित होना निर्धारित किया गया है। सिंगापुर और भारत के बीच में द्विपक्षीय सहयोग पहली बार औपचारिक रूप से तब लागू किया गया था जब आर एस एन जहाज़ों ने वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में भारतीय नौसेना के साथ में प्रशिक्षण आरंभ किया था। दोनों देशों में 20 से अधिक द्विपक्षीय तंत्र संवाद और अभ्यास की पूर्ण सूची है, जिनमें से कई वार्षिक रूप से आयोजित होते हैं। नवंबर 2015 में दोनों देशों के बीच में मजबूत संबंध रणनीतिक साझेदारी की ऊंचाई पर पहुंच गए थे। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से 11 नवंबर से रिलेटेड ये इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स बने हैं जो आपके साथ में शेयर करना जरूरी है। वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिए और इसी तरीके के लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाले लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय पर प्राप्त हो सके।